नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से अपन बात करेंगे कि भगवान का आखिर स्वरूप कैसा है। दोस्तों, ये वीडियो थोड़ा सा आपके अभी तक के जो बिलीफ सिस्टम्स हैं, आप अभी तक जो भगवान की परिभाषा, god की, अल्लाह की, वाहेगुरु की, कोई भी सुप्रीम पावर की जो परिभाषा, जो डेफिनेशन आपके माइंड में अभी तक है, इस वीडियो में आपको एक थोड़ा सा अलग परसेप्शन देखने को मिलेगा। और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि इस डेफिनेशन, इस परसेप्शन को समझने के बाद में आपको god से रिलेटेड कोई भी जो दिमाग का प्रश्न है उसका जवाब अपने आप आपको मिल जाएगा। तो भगवान है क्या और उनका वास्तविक स्वरूप क्या है? क्या भगवान मूर्ति के रूप में रहते हैं? क्या भगवान आसमान में स्वर्ग में बैठे हैं? क्या भगवान कोई दूसरी दुनिया में है, जन्नत में है, या फिर कोई ऐसे ही कोई पैरेलल यूनिवर्स के अंदर है? तो इन सब बातों के जवाब इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं। दोस्तों, इससे पहले कि हम भगवान के स्वरूप को समझने की गहराई में उतरें, हमें सबसे पहले हमारे ब्रेन का एक बहुत ही बहुत ही बेसिक और छोटा सा मैकेनिज्म हमें समझना होगा, क्योंकि अगर हमने ब्रेन को समझ लिया तो हम बहुत सारी चीज़ें आसानी से समझ सकते हैं जो हमारे बिहेवियर से रिलेटेड है। ब्रेन में जब भी हम कोई काम ऐसा करते हैं या फिर हमारे लाइफ में कोई ऐसी घटना घटित होती है या फिर हम कोई ऐसा कोई लॉजिकल थिंकिंग डेवलप करते हैं जिससे हमें अच्छा महसूस होता है, हमारे ब्रेन में हैप्पीनेस बढ़ती है, उस समय हमारे ब्रेन में एक हार्मोन होता है serotonin, उसका रिलीज होता है। जब भी हमारे ब्रेन में हैप्पीनेस जागृत होती है, खुशी जागृत होती है, serotonin को खुशी का हार्मोन भी कहा जाता है। तो जब भी हमारे ब्रेन में हैप्पीनेस लेवल थोड़ा सा बढ़ता है तो उसके पीछे कौन होता है? serotonin हार्मोन होता है। serotonin का रिलेशन होता है, कनेक्शन होता है dopamine से। serotonin हैप्पीनेस बढ़ाने का काम करता है और dopamine उस हैप्पीनेस के प्रति एक जो एडिक्टिव बिहेवियर होता है, यानी कि आदतन व्यवहार, उसे प्रारंभ करना शुरू कर देता है। जब भी हम कुछ करते हैं, हमें मान लो कोई मिठाई अच्छी लगी है, तो हमारा अच्छा लगने के प्रति जो serotonin हार्मोन रिलीज हुआ, उसके साथ साथ जो dopamine है वो एक एडिक्टिव मेमोरी क्रिएट करता है और वापस उस एक्ट को रिकॉल करने के लिए हमें मोटिवेट करता है, हमें इनिशिएट करता है। तो ये होती है serotonin dopamine mechanism. Serotonin happiness के इंडेक्स को बढ़ाता है और dopamine उस हैप्पीनेस के प्रति हमारा एडिक्टिव बिहेवियर जो है उसे इनिशिएट करता है। जब भी कोई हम भगवान से प्रार्थना कर रहे होते हैं या किसी ट्रबल में फंसे हुए हैं, किसी मुसीबत में फंसे हुए हैं, या फिर कुछ बहुत अच्छा हो रहा हो हमारी ज़िंदगी में, या कोई भी ऐसी सिचुएशन आई है जहाँ पे हम god लॉजिक या भगवान के स्वरूप का जब उपयोग लेते हैं, चाहे मूर्ति के सामने हाथ जोड़ के, चाहे मन में प्रार्थना करके, चाहे हम इबादत करके, जिस तरह से भी, उस समय हम हमारे serotonin जो हैप्पीनेस का जो रिलीज़ है, हैप्पीनेस हार्मोन का, उस रिलीज़ को बढ़ाना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि ऐसा कोई घटना घटित हुई थी हमारे जीवन में जिससे god लॉजिक या फिर god के उस स्वरूप को याद करके हम अपने हैप्पीनेस का हमने इजाफा किया था, हमने वृद्धि की थी उसमें, और dopamine ने उसे हमारे एक एडिक्टिव बिहेवियर का पार्ट बना दिया। इसलिए हम बहुत सारे लोग रोज़मर्रा की ज़िंदगी में मंदिर जाना प्रेफर करते हैं, क्योंकि मंदिर जाने से उनका serotonin रिलीज होता है और dopamine उस एक्ट को बार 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 रिकॉल कराने के लिए इनिशिएट करता है। तो ये एक बेसिक बिहेवियर होता है हमारे ब्रेन का serotonin और dopamine हार्मोन्स के कारण। केवल मैं god लॉजिक की बात ना करके कहीं पे भी हमें कुछ अच्छा लग रहा है, आपके एग्जाम में अच्छे मार्क्स आए, क्लास में आपने टीचर को जवाब दिया, सही जवाब दिया, टीचर ने शाबाश बोला, आपके अंदर एक हैप्पीनेस जागी, उस समय आपका serotonin लेवल इंक्रीज हुआ और तुरंत dopamine ने उस एडिक्टिव बिहेवियर को इनिशिएट किया, आपके अंदर वापस एक ऐसा सवाल का जवाब जल्दी देने की एक तत्परता जागेगी और बार-बार आप कोशिश करेंगे कि जवाब जल्दी से जल्दी दें, सही दें, और आपके अंदर उस serotonin का लेवल मेंटेन रहे। तो इस दुनिया में जितने भी अपन लोग इंसान हैं, वो serotonin और dopamine जो दो हार्मोन्स हैं, बड़े महत्वपूर्ण हार्मोन्स, इनकी आपस के तालमेल को बैठाए रखने के लिए हम दिन रात लगे रहते हैं। सुबह से शाम, चाहे नौकरी कर रहे हैं, चाहे बिजनेस कर रहे हैं, चाहे स्टूडेंट है एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे हम कोई साधु संत ही क्यों ना हो, जो साधु संत है उन्होंने भी अपनी जीवन शैली इस तरह से बना ली है कि उनका serotonin और dopamine का जो लेवल है वो मेंटेन रहेगा उस तरह के एक्ट्स को करने के लिए। चाहे वो सुबह से शाम प्रेयर करें, चाहे वो रिलीजियस बुक्स को पढ़े, चाहे वो कोई किसी भी तरह की रिलीजियस प्रैक्टिस करे। तो इस दुनिया में हर कोई अपना serotonin और dopamine के लेवल्स को मेंटेन रखने के लिए, एक्ट करने के लिए बाध्य है। अगर serotonin और dopamine का लेवल डिसबैलेंस हो जाता है तो आदमी एंजाइटी से पीड़ित होता है, आदमी का मन खुश नहीं होता है, इंसान एक पीड़ित व्यक्ति का जीवन जी रहा होता है, जो कि एक अनकंफर्टेबल सिचुएशन होती है, जिसको कोई भी व्यक्ति ज़्यादा जल्द, बहुत जल्दी तक उससे बियर नहीं कर सकता, उसको जल्दी से जल्दी बाहर आना ही होता है। तो god लॉजिक पे वापस अगर आए अपन, तो भगवान का स्वरूप किसी भी प्रकार का हो सकता है। चाहे आपको कोई फिलॉसफी ऐसी बोले कि कण कण में भगवान है, आप चेक कीजिए क्या आपका serotonin का लेवल बढ़ रहा है, क्या आप हैप्पीनेस फील कर रहे हो जो कण कण में भगवान है उस थ्योरी से आप क्या एक्सेप्टेंस में जा रहे हो, क्या आप खुश हो रहे हो। तो serotonin और dopamine अगर उस बात के लिए एग्री कर रहे हैं तो कण कण में भगवान बिल्कुल है। आप भी एग्री कर जाइए ताकि आपका serotonin dopamine का लेवल मेंटेन रहे। कोई अगर बोले कि नहीं ईश्वर एक है, और आपका लॉजिकल ब्रेन बोलता है कि हाँ ईश्वर एक है, कोई नहीं, ईश्वर एक ही है, बस आप एक्सेप्ट कर लेते हो और आप dopamine और serotonin आपका बैलेंस्ड है तो वेरी गुड, ईश्वर एक है आपके लिए। पर लेकिन फिर भी आपको कंफ्यूजन है और आप समझ नहीं पा रहे हो तो कीप सर्चिंग। कोई आपको बोले नहीं मूर्ति में भगवान है, हाथ जोड़ने चाहिए, आप चेक कीजिए कि आपका dopamine serotonin बैलेंस है या नहीं है। आपको क्या एक काल्मनेस, पीस, रिलैक्सेशन महसूस होता है या नहीं होता? अगर हो रहा है तो डेफिनेटली मूर्ति में भगवान है आपके लिए। आप इबादत करते हो, अल्लाह को याद करते हो, वाहे गुरु या फिर ईसा मसीह, आप किसी भी रिलीजन से बिलोंग करते हो और उस रिलीजन की प्रैक्टिसेस और उस रिलीजन का एक god फिगर आपके dopamine और serotonin को अगर बैलेंस कर रहा है, आप हैप्पीनेस, पीस, रिलैक्सेशन अगर फील कर रहे हो, आप मेडिटेशन कर भी के भी अगर हैप्पीनेस, पीस, रिलैक्सेशन ये सब महसूस कर रहे हो और आपका dopamine और serotonin का लेवल एकदम बैलेंस्ड है, आपके अंदर कोई अग्रेशन नहीं है, आपके अंदर कोई एंजाइटी नहीं है, आपके को, अंदर कोई भी हड़बड़ाहट नहीं है, तो definitely you are on right track as per your behaviour.
Right track as per your behaviour right absolutely right है ये मैं नहीं कह रहा। आपके व्यवहार के प्रति वो रा, रास्ता वो मार्ग एकदम सटीक बैठता है। उसी रास्ते से आपका dopamine और serotonin का लेवल बैलेंस्ड रहेगा, चाहे आप किसी भी धर्म से हो। और हाँ, अगर आपको अपने धर्म में खामियाँ नजर आती है तो रिसर्च कीजिए, दूसरे धर्म की बातें भी पढ़िए, आप साइकोलॉजी के बारे में पढ़िए, आप सोशियोलॉजी के बारे में पढ़िए, आप स्पिरिचुअलिटी के टेक्स्ट भी पढ़िए और keep searching until you find out that your dopamine and serotonin are actually balanced for a long time. है ना? ऐसा नहीं है कि कभी कभी तो बैलेंस्ड हो गए, सुबह बैलेंस थे, शाम को बैलेंस नहीं है। नहीं, आपका दिन रात, सुबह शाम, सर्दी धूप, किसी भी समय आपसे मिल लिया जाए और आपका अगर मेंटल स्टेट एकदम बैलेंस हो गया है तो इसका मतलब है आपने वाकई में भगवान को जान लिया है, आपने उस सुप्रीम ताकत को पा लिया है और उसी को ही एक एनलाइटमेंट की स्टेट बोला जाता है। तो कीप सर्चिंग, किस तरह से आप अपने dopamine और serotonin के लेवल को बैलेंस कर सकते हैं, ऐसी कौन सी बात है, चाहे ये वीडियो में जो मैंने आपको बातें बताई है, जो dopamine serotonin की थ्योरी है, ये थ्योरी जानने के बाद में भी आपका ये जो लेवल्स हैं हार्मोन्स के, हो सकता है वो बैलेंस हो जाए और बैलेंस होने के बाद आप पीसफुल और रिलैक्स फील कर रहे हो। Definitely for you this theory is supreme. ये थ्योरी आपके लिए सब कुछ है। आप इसमें हर तरह के सवाल के जवाब को ढूंढ सकते हो। god लॉजिक भी क्यों यूज करते हैं अपन? हर तरह के सवाल का जवाब देने के लिए तो यूज करते हैं। इन दोनों हार्मोन्स के लेवल्स जो है वो हर तरह के जो सुप्रीम हुड से रिलेटेड प्रश्न है उनके जवाब दे सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और ये वीडियो एक लॉजिकल एक्सप्लेनेशन जो है, एक लॉजिकल एनालिसिस जो है सुप्रीम हुड और गॉडहुड के बारे में वो देता है। अपनी राय मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।